नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका अपने चैनल मनी नेस्ट में। दोस्तों, आज करीब तीन सत्तावन पे यानी three fifty seven P M पे ICICI Direct के द्वारा एक मेल आया था और जब इस मेल को मैंने ओपन किया तो यहाँ पर जो चीज़ें मिली हैं, introducing the all new ICICI direct market mobile app. तो इन्होंने एक नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। तो इस वीडियो में हम लोग वही देखेंगे कि इनका जो नया मोबाइल ऐप है ये किस तरीके से है, किस तरीके से वर्क करता है। एक ओवरव्यू जानने का प्रयास करेंगे। ज़्यादा मुझे भी नहीं पता है क्योंकि मैंने अभी ज़्यादा देर इसको चलाया नहीं है, तो जो भी होगा आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूँ। तब अब आपके पास यहाँ नीचे ऑप्शन मिल जाएगा आपको, एप्पल का है या आपका एंड्रॉयड है, तो उस हिसाब से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने इसको इंस्टॉल करके रखा हुआ है। इसका ये वाला लोगो है, ये ऑरेंज कलर वाला, और ये इसका ऐप है, यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। मैंने हालांकि जब इसको यूज़ किया तो मुझे काफ़ी समस्या हुई, तो मुझे लगा कि खाली ये समस्या मुझे ही है कि बाकी लोगों को भी है। तो ओवरव्यू यहाँ पे आप जब देखेंगे, लोगों ने कमेंट वगैरह कर रखा है, तो जो मुझे दिक्कतें समझ में आ रही हैं वो बाकी लोगों के साथ भी दिक्कतें हैं। हालांकि अभी इनकी एक सौ बहत्तर के हिसाब से 4.4 की रेटिंग दिख रही है और आने वाले समय में ये जाहिर सी बात है कमी होगी। अब चलिए इसको ऐप को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए आपको अपनी user ID, password, date of birth डालना होगा। उसके बाद एक्सेस कोड जो आपका होगा उसको डालना होगा। उसके बाद में वो फिंगरप्रिंट इनेबल करने को बोलेगा, जो कि मैंने इनेबल कर रखा है, तब आप लॉगिन कर पाएंगे। चलिए अब इसको हम लॉगिन कर लेते हैं फिंगरप्रिंट के द्वारा, और कुछ इस तरीके से आपके सामने ऑप्शंस खुल जाएंगे। तो आप जिन लोग जो, जो लोग ZERODHA यूज़ करते हैं तो वो लोगों को काफ़ी ये सिमिलर लग रहा होगा, लेकिन आज की तारीख में भी मुझे लगता है कि ZERODHA फार बेटर है, ये जो आपके सामने मैं दिखाऊंगा इसको। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे नीचे ZERODHA के तरीके से ही ऑप्शंस कुछ मिल रहे हैं। यहाँ पे वॉच लिस्ट है, ऑर्डर है, यहाँ पे पोर्टफोलियो है, यहाँ पे न्यूज़ है और यहाँ पर मोर का ऑप्शन है। तो जो ये न्यूज़ वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे ZERODHA में हमें नहीं मिलता है, और मेरी दिली इच्छा है कि ZERODHA के द्वारा भी ये न्यूज़ वाला ऑप्शन इंट्रोड्यूस किया जाए। तो चलिए अब मोर वाले ऑप्शन पे जो यहाँ पे ये है इसके ऊपर क्लिक करके देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे हर चीज़ तो समझ में नहीं आती है, जो काम की चीज़ें हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं ज़्यादा, जैसे एक आईपीओ वाला सेक्शन है। अब यहाँ पे आपको आईपीओ वाला सेक्शन मिल जाएगा, मोर ऑप्शन में जाइए और फिर वहाँ से आप आईपीओ में चले जाएंगे। उसके बाद यहाँ से आप माई नेटवर्थ देख सकते हैं और काफ़ी चीज़ें हैं। जो लोग एफएनओ में काम करते होंगे वो लोग अपना एफएनओ वाला देख लेंगे यहाँ पे क्या चीज़ें हैं। और यहाँ पर आप ये इनका जो रिसर्च वाला ऑप्शन है ये यहाँ पे आप देख लेंगे, वन क्लिक इक्विटी I click to gain, I click to invest, ये बेसिकली मैंने चेक कर रखा है। तो वन क्लिक इक्विटी पे जब करेंगे तो उन्होंने कुछ कुछ बास्केट बना रखी हैं कि सिंगल क्लिक पे आप एक सर्टेन अमाउंट आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद में ये सिस्टमेटिक इक्विटी प्लान में place S C P request, S C P request book और S C P stock list, ये चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाएंगी और मिल जाएंगी। और तो ख़ास इसमें कुछ मुझे काम का चीज़ नहीं लग रहा है, हो सकता है आप लोगों के काम का हो। ठीक है, अब चलिए इसके बाद में ये जो वॉच लिस्ट है इसके ऊपर क्लिक करते हैं। वॉच लिस्ट में क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जब ड्रॉप डाउन, ये मैं यहाँ पे बनाता हूँ, यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे, जो ये एरो का निशान बना हुआ है, तब आपके पास ये ऑप्शन खुलेंगे watch list one two three four. ठीक है, तो अब इसके ऊपर जैसे हम इसका नाम चेंज करना चाहें तो अभी ऐसा कोई ऑप्शन हमें नहीं मिल पा रहा है। जैसे कि हम ZERODHA में अपने पसंद का या और भी तमाम ICICI के अंदर तो ये नहीं हमको दिख रहा है, लेकिन HDFC के अंदर, ZERODHA के अंदर, अपस्टॉक के अंदर आप वॉच लिस्ट का अपना पसंद का नाम दे सकते हैं। यहाँ पर हमें ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो अब ये वॉच लिस्ट एक बन गया। अब इसके अंदर जो ये सर्च वाला ऑप्शन है, ये वाला, इसके ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको स्टॉक को किसी को ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए SBI search करते हैं तो यहाँ BSE आ रहा है। यहाँ पे ऐड का जो ऑप्शन है इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो ये ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से हम बैक जाते हैं इस एरो से, ये जो एरो बना हुआ है यहाँ से हम बैक करते हैं और आप यहाँ देखेंगे कि SBI का ऑप्शन ऐड हो गया। अब काफ़ी स्लो चल रहा है, अगर ये फास्ट होता तो यहाँ पर ये जो ग्राफ है ना, ये इस जगह पे जो ग्राफ, जो ITC का ऊपर वाला ग्राफ दे रहे हैं, इस तरीके से यहाँ पर SBI का ग्राफ भी तुरंत बन के आ जाना चाहिए था। तो जो भी आज का है इनका, ये आप देख रहे होंगे चार सौ चौबीस रुपया इतना पैसा और minus one point five one percent और छः रुपये का वो। अब इसके ऊपर क्लिक करते हैं, जो SBI का हमने स्टॉक ऐड किया है इसी के ऊपर हम क्लिक करते हैं, कहीं पे भी क्लिक कर देते हैं, इस पूरे, इस पूरे उसमें जो है इसमें कहीं पे भी क्लिक करते हैं। चलिए क्लिक किया। अब क्लिक करने के बाद में आपके पास ये ये ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पर आपका बाई का ऑप्शन मिल गया, यहाँ पर सेल का ऑप्शन मिल गया। पहले से तो काफ़ी बेटर किया है, लेकिन ZERODHA use करने, यूज़ करने के बाद में ये चीज़ें बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगती हैं। फिर यहाँ पर आपको BSE और NSE का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको मैं हटाता हूँ और इसको जैसे BSE के जो ये जो BSE है इसके बगल में जैसे ही क्लिक करेंगे वो NSE में चेंज हो जाएगा। तो ये स्लाइड के तरीके से चेंज हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर अगला ऑप्शन है शो चार्ट। तो चलिए इनका जरा चार्ट खोल के भी आपको दिखाते हैं।
कुछ इस तरीके से इनका चार्ट ओपन हो रहा है, ये देख रहे होंगे, और आप यूज़ करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि मज़ेदार नहीं है। यहाँ पे इनका ऑप्शंस हैं, यहाँ नीचे पे आपको जो अलग-अलग टाइम फ्रेम है, वीक है, मंथ है, डे है, ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे डे पे हमने क्लिक किया तो इस तरीके से आपके पास में ऑप्शन मिल जाएंगे। और ये देखिए अपने आप ही चल रहा है, कुछ नहीं हो रहा है और अपने आप ये चल रहा है। तो ये सब अभी इनको बहुत सुधार करने की ज़रूरत पड़ेगी अगर ये अपने ऐप को ज़्यादा अच्छा बनाए रखना चाहते हैं, कंपटीशन में बनाए रहना चाहते हैं तो। ठीक है, तो चार्ट हम लोगों ने देख लिया। अब अगली चीज़ है, यहाँ पे आपको मार्केट रेट दिख रही होगी। यहाँ पे ऑर्डर है, क्वांटिटी है, बिड है, ऑफर्स है, क्वांटिटी है और ये ऑर्डर्स है। यहाँ पे बिड है, यहाँ पे आस्क है। ठीक है, अब थोड़ा सा नीचे करते हैं हम लोग, और तो यहाँ पे ओपन इन्होंने दे दिया है, हाई दे दिया है, लो दे दिया है, एलटीपी यानी लास्ट ट्रेडेड प्राइस दे दिया है, और टुडेज़ हाई लो दे दिया है, 424 का लो बना और 434 का हाई बना। यहाँ पे इन्होंने 52 वीक हाई लो दे दिया है, एक सौ पचहत्तर रुपया पचास पैसे का 52 वीक का लो है और 467.45 का हाई बना है। उसके बाद में एवरेज ट्रेडेड प्राइस यहाँ पर दे रखा है, प्रीवियस क्लोज इन्होंने दे रखा है, वॉल्यूम दे रखा है, लास्ट ट्रेडेड क्वांटिटी दे रखा है, लास्ट ट्रेडेड टाइम दे रखा है, लोअर सर्किट दे रखा है और अपर सर्किट दे रखा है। तो अब कल यहाँ पे इसको एक बार मैं ओपन करके देखूंगा, जैसे कि मुझे ZERODHA में जब मैं जैसे कि मान लीजिए मॉर्निंग में मुझे ऑर्डर डालना है और मैं अगर मैं चेक करता हूँ एवरेज ट्रेडेड प्राइस वाला ये वाला कॉलम, जैसे ZERODHA में आप भी देखिएगा, तो अभी तो आप चेक करेंगे तो दिखाई देगा, लेट नाइट या मॉर्निंग में आप वहाँ चेक करेंगे कि चलो एवरेज ट्रेडेड प्राइस देख लें और उस हिसाब से अगर आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं ऑर्डर डालने का तो वो गायब हो जाता है वहाँ से। उसके लिए फिर मुझे एनएससी खोलना पड़ता है। इनका देखेंगे ये रहता है कि ये गायब हो जाता है, हालांकि जहाँ तक मेरा सोचना है ये रहेगा, गायब नहीं होगा। ठीक है, तो ये सारे आपको ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। ये तो ओवरव्यू वाला, मतलब जो ये वाला ऑप्शन था ओवरव्यू के अंदर। अब अगला है फ्यूचर्स, इसके ऊपर चलिए क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या चीज़ें हैं। फ्यूचर्स में हमने क्लिक किया है तो हालांकि मैं इसमें फ्यूचर्स वगैरह में काम नहीं करता हूँ तो मुझे ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज नहीं है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक्सपायरी लिखी हुई है, यहाँ डेट लिखा और यहाँ पे इसको ड्रॉप डाउन पे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको और आगे की भी मिलती है सितंबर 2021 और 28 अक्टूबर 2021 यहाँ तक का आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे जो भी फ्यूचर्स में काम करने वाले लोग हैं उन लोग अपना देख लेंगे। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है, price change, perfect change, average traded price, open high, low volume, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा जो भी है। ठीक है, अब आगे चलते हैं।
अगला ऑप्शन अब हम लोग क्लिक करते हैं और ये है ऑप्शन चेन का। देखते हैं यहाँ पे क्या दिखाता है हमें। ये आपको ऑप्शन चेन दिख रही है। ये काफ़ी अच्छा आपको अप स्टॉक वगैरह में भी मिलता है। अप स्टॉक ने ही पहला मेरे ख्याल से डिस्काउंट ब्रोकर था जिसने ये चीज़, इस चीज़ को इंट्रोड्यूस किया था। तो ये आप देख लीजिएगा ऑप्शन चेन, और यहाँ पे जा कर के यहाँ आपको एक्सपायरी वगैरह की जो डेट्स हैं वो आपको यहाँ पे ये सारी दिख जाएंगी। अब और आगे चल के देखते हैं क्या चीज़ें हैं। इसके बाद ये न्यूज़ वाला सेगमेंट है, तो अभी यहाँ पे बता रहा है नो न्यूज़ अवेलेबल। तो अगला देखते हैं क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। अब वॉच लिस्ट हमने बनाना सीख लिया है। प्री डिफाइंड यहाँ पर इन्होंने, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये ZERODHA को भी इंट्रोड्यूस करनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि निफ्टी फिफ्टी है। अभी हम आपको और दिखाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो क्या-क्या ऑप्शन और में निकल के आते हैं। ये देखिए, Nifty fifty, Nifty five hundred, Nifty hundred, Nifty next fifty, bank Nifty, Nifty mid cap. तो ये सारे आपको चीज़ें मिल जाती हैं एक ही जगह पे। बड़ा अच्छा चीज़ है ये, ये बहुत ही मस्त चीज़ है इनका कि आपने जो निफ्टी फिफ्टी डाला तो जो भी स्टॉक्स हैं सब आप देख लीजिए, चार्ट भी बन करके आ रहा है और जो भी चीज़ें हैं ये। और यहाँ से जो ये तीन लाइनें हैं, यहाँ से आप इसको सॉर्ट आउट भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, नेम से, ये नेम वाइज, प्राइस वाइज और परसेंटेज चेंज। तो चलिए पहले नेम से करते हैं, तो अल्फ़ाबेटिकली, फिर प्राइस से और परसेंटेज चेंज से। परसेंटेज चेंज पे एक बार क्लिक किया तो ये जो सबसे ज़्यादा घटा है वो है, उसके बाद इस तरीके से घटते हुए, और फिर एक बार क्लिक करेंगे तो जो सबसे ज़्यादा बढ़ा है फिर उससे घट, मतलब परसेंटेज देखिए टू पॉइंट वन यहाँ पर दिखाते हैं आपको, प्लस जो सबसे ज़्यादा जिसमें चेंज हुआ है, जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट में है, plus two point one two percent, उसके बाद टू परसेंट, उसके बाद वन पॉइंट सिक्स परसेंट, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और फिर से एक बार दिखाते हैं इसको, फिर क्लिक अगर क्लिक करेंगे परसेंटेज चेंज पे तो जो सबसे ज़्यादा घटा होगा वो सबसे ऊपर आ जाएगा। ठीक है, अब निफ्टी फिफ्टी के बाद निफ्टी फाइव हंड्रेड पे क्लिक करते हैं तो आपको निफ्टी फाइव हंड्रेड के स्टॉक्स एक जगह पे एक साथ में सब मिल जा रहा है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, इसको मेरे ख्याल से ZERODHA को भी इंट्रोड्यूस करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे हमें हर स्टॉक को मैनुअली डालना पड़ता है वॉच लिस्ट में। कुछ ऐसे ही प्री डिफाइंड अगर वॉच लिस्ट में मिल जाएगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये अप स्टॉक ने भी दे रखा है इस तरीके की चीज़ें। ठीक है, तो ये आप देख लीजिएगा आप, और यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं उनको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। चलिए अगला देख लेते हैं फटाफट।
अगला क्लिक करते हैं इंडाइसिस पे, तो यहाँ पे आपको एक जगह में पूरा मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो all N S C B S C जो भी चाहिए अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पे आप देखिए Nifty fifty, Nifty five hundred, Nifty I T, Nifty bank, mid cap hundred, small cap hundred, ये सारे आपको मिल जाएंगे। देखिए ऊपर से लेकर नीचे तो बहुत सारे हैं, है ना, बहुत सारे, बहुत सारे हैं। वेरी गुड, ये काफ़ी अच्छा इन्होंने बनाया है। अगला जो है ये ग्लोबल इंडाइसिस, काफ़ी लोग इसको वॉच करते हैं और उसी हिसाब पे अपना ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे आपको ये Dow Jones, Dow Jones, F T S C, Hang Seng, Nasdaq, ये सारे जो भी इम्पोर्टेंट हैं ये सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अगला क्लिक करते हैं ये समरी पर, देखते हैं यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर इस पे, इस पे क्लिक करके देखते हैं क्या क्या ऑप्शन आता है हमारे पास। टॉप ट्रेडेड का ऑप्शन आ रहा है, इसको फिर से करते हैं, चला गया। टॉप ट्रेडेड का ऑप्शन आ रहा है, टॉप गेनर्स का, टॉप लूजर्स का, ईयरली हाई का, ईयरली लो का, ये सारे आपको ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे। इसको बारी से टॉप गेनर्स पे करते हैं तो आपको ये ऑप्शन मिल गया। टॉप लूजर्स पे करते हैं तो इस तरीके का ऑप्शंस आपके आ गए हैं। ईयरली हाई पे करते हैं तो ये ऑप्शंस आपके पास, इस तरीके से आप देख लीजिएगा, मैंने एक संक्षेप में आपको बता दिया है। तो ये मोटी-मोटी चीज़ें हैं। साथ में एक चीज़ और, जब मैंने इस ऐप को इंस्टॉल किया था तब ये ब्लैक थीम में था, और मैं आपको दिखाता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा इनका जो ब्लैक थीम है काफ़ी बेकार है। तो ये कैसे मिलेगा आपको, यहाँ पे आपको ये जो नीचे वाला ऑप्शन देख रहे हैं, ये मोर वाला, यहाँ पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ये जो बना हुआ है, इसको मैंने गोले के अंदर किया है, सेटिंग वाला लोगो एक तरीके से कह लीजिए, इसके ऊपर क्लिक करिएगा। अब क्लिक करने के बाद में आपको ये थीम वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको लाइट और डार्क का ऑप्शन मिल जा रहा है। अभी मैं आपको डार्क करके दिखाता हूँ, ये देखिए, ठीक। अब डार्क में भी इन्होंने एक ब्लैक का ऑप्शन दे रखा है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको ये ब्लैक का ऑप्शन मिल गया। अब एकदम सब बदल गया है और सब काला काला आ गया है। तो चलिए एक बार ज़रा वॉच लिस्ट देख लेते हैं ब्लैक में कैसा लगता है। तो ये कुछ इस तरीके से आपके सामने आया है। चलिए उसको ओपन करके दिखाते हैं आपको। इसके जो कलर्स हैं ना, वो जो रेड और ग्रीन है, ये आँखों के बड़ा चुभ रहे हैं। अगर ब्लैक थीम में बात किया जाए तो मुझे सबसे ज़्यादा जो पसंद आया था वो था शेर खान का ऐप। सबसे पहले मैंने ब्लैक थीम उसी में देखी थी और गजब का, आप उसको देखिएगा। अब तो उन्होंने लोगों पहले तो उन लोगों ने क्या रखा था कि आप मोबाइल नंबर और वो सारी चीज़ें डाल करके आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब अगर आपका उसके अंदर अकाउंट नहीं है तो आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन गजब का ऐप, काफ़ी डिटेल्स हैं उसके अंदर, मुझे मतलब बहुत पसंद था। उसका चार्टिंग में कुछ दिक्कत मुझे आती थी, हो सकता है कि मुझे आता ना हो कैसे किया जाता है, लेकिन जो डिटेल्स एक नॉर्मली चाहिए होती हैं वो सब कुछ उसके अंदर था। तो इस तरीके का मैंने आपको बताने का प्रयास किया है लगभग लगभग, और सारी चीज़ें लगभग मुझे लग रहा है कि मोटा मोटा मैंने कवर किया है। और यहाँ पे ज़रा सा आप देख लीजिए, ऊपर आपको यहाँ निफ्टी फिफ्टी का आ, मिल जाएगा ये, और यहाँ पे सेंसेक्स का। ये इनका जो पुराना वाला था ना उसके अंदर ये सारी चीज़ें नहीं थी। तो प्रयास अच्छा है। अब चला चलिए ज़रा ये ऑर्डर वाला देख लेते हैं, ऑर्डर में क्या क्या है। आ, तो इसके लिए जैसे ये वॉच लिस्ट में आ गए और ये स्टॉक हमने आईटीसी है, इसको रैंडमली स्टॉक है, कोई और उद्देश्य नहीं है, इसको क्लिक कर लिया, ठीक है। अब हम बाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। चलिए बाई पे क्लिक कर लिया। बाई पे क्लिक करने के बाद में अभी काला काला है तो बड़ा अजीब अजीब सा सब लग रहा है। इसको चलिए बाद में चेंज कर लेंगे, नहीं चेंज कर ही लेते हैं क्योंकि बहुत ही अजीब लग रहा है ये करने में। सेटिंग पे गए और ये थीम पे गए और हमने कर दिया लाइट। चलिए सुकून आया इस लाइट में। तो जब वॉच लिस्ट में चलते हैं और अपना देख लेते हैं। अब ये बाई वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो अब बाई के विंडो में इनके पास क्या-क्या है, डिलीवरी, इंट्राडे, एमटीएफ और कवर ऑर्डर। तो आप अपने हिसाब से आप चुन लीजिएगा, ठीक है। ऑर्डर टाइप में यहाँ पर मार्केट का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर लिमिट का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर मोर पे ज़रा क्लिक करते हैं, देखते हैं क्या है। चलिए मोर के ऑप्शन पे जब हमने क्लिक किया तो आपको डे का ऑप्शन मिल जाता है, आईओसी का मिल जाता है और ये वीटीसी अभी देखिए कटा हुआ है, ये अभी नहीं क्लिक करेगा। देखिए इस पर मैं क्लिक भी करूँ वीटीसी के ऊपर तो कुछ नहीं हो रहा है, यानी कि आपको अभी वीटीसी या जीटीसी या अलग-अलग नाम होते हैं हर जगह, तो ऐसा भी option ICICI market app जो इनका नया ये है इसके अंदर ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ से क्वांटिटी है जो आप मेरे ख्याल से मैनुअली भी, हाँ इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पर आप इसको डिलीट करके जो भी आपको भरना है आप भर सकते हैं। और प्लस वन प्लस एक एक बढ़ाना है तो आप ये प्लस वाले निशान पर ये जो देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करके एक एक बढ़ा सकते हैं और माइनस वाले निशान पर क्लिक करके आप एक एक घटा सकते हैं। ऐसे ही इंट्राडे में जब आप काम करेंगे तो आपको पता ही होगा आप काम कर रहे होंगे इतने दिनों से। तो ये हो गया। अब थोड़ा सा देख लेते हैं, ऑर्डर हो गया। अब थोड़ा सा देख लेते हैं ये पोर्टफोलियो वाला एक सेगमेंट, ये वाला, ठीक है। चलिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे demat होल्डिंग ये हो सकता है कि एक जो मैंने वीडियो बना रखा था जो demat एलोकेशन वाला और प्रॉब्लम आती हो सकता है यहाँ से कुछ वो समस्या दूर हो और आपको वो चीज़ें यहाँ पे देखने में आसानी हो। तो demat एलोकेशन में ये देख लीजिए, ये जो भी है यहाँ सारे स्टॉक्स दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, हाँ हाँ यहाँ सारे स्टॉक्स दिख रहे हैं। मेरा एक स्टॉक ऐसा भी है, ये देखिए, ये फेडरल लॉयड के नाम से है और जिसका कि ये ट्रेडिंग बंद हो चुकी है। इकतीस स्टॉक्स थे मेरे पास और आज की तारीख में ये ट्रेड नहीं होता है, लेकिन लेकिन क्योंकि ये मेरे demat में है तो ट्रेड भले ना हो तो ये शो कर रहा है। ठीक है, यहाँ ओपन पोजीशन में जब आप ट्रेड करेंगे तब वहाँ पे ये ओपन पोजीशन में शो करेगा। इक्विटी पोर्टफोलियो, ठीक है, तो जो आपका पोर्टफोलियो है वहाँ पे इस समय का वो आपको दिखाएगा। वैल्यू एट मार्केट यहाँ पे आपको दिखा रहा है और वैल्यू एट कॉस्ट दिखा रहा है, और जो आपके पास स्टॉक या होल्डिंग है वो सारे यहाँ पर आपको शो करेंगे। और यहाँ पर फ़िल्टर के द्वारा आप इसको अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं। तो चलिए इसके ऊपर क्लिक करके एक बार देख लेते हैं। इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कह रहा है अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। तो जब इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे ये अनरियलाइज्ड प्रॉफिट के ऊपर, तो जो भी प्रॉफिट में हैं स्टॉक्स हमारे लेकिन हमने प्रॉफिट नहीं बुक किया है वो शो करेंगे। चलिए क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये दिख रहे होंगे जो भी स्टॉक्स मेरे पास प्रॉफिट में हैं और प्रॉफिट हमने नहीं बुक किया है क्योंकि अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है, तो वो आपको यहाँ पे सारे दिख रहे हैं। अब चलिए फिर से इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। इसके ऊपर हमने फिर से क्लिक कर लिया। अब यहाँ पे अनरियलाइज्ड लॉस, जो हमारे स्टॉक्स लॉस में हैं वो सारे यहाँ पर शो करने चाहिए। एक इसको मैं अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को हटाता हूँ। हाँ, तो यहाँ पर आ गया है, जो भी स्टॉक्स मेरे लॉस में हैं वो सारे यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे सामने। तो इस तरीके से आप भी अपना देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाएगा sort by name wise, profit and loss, realise profit and loss, L T P, percentage change. तो चलिए परसेंटेज चेंज वाला दिखाते हैं आपको। परसेंटेज चेंज पे हमने किया तो घाटे के हिसाब से, और फिर से उसके ऊपर हम क्लिक करते हैं एक बार, ये इसको हटाते हैं, ये प्रॉफिट एंड लॉस का है। ठीक है, तो इस तरीके से आप भी अपना देख लीजिएगा और थोड़ा बहुत मेहनत करेंगे तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो अब बेसिकली ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, और बहुत सुधार की भी गुंजाइश है, थोड़ा मोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा सुधार की गुंजाइश है। ZERODHA जैसा डिस्काउंट ब्रोकर इतना बढ़िया ऐप बना सकता है तो ICICI Direct क्यों नहीं बना सकता। अब देखिए यहाँ पर चार्ट आ गया है एसबीआई का, बहुत स्लो ऐप है। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।